अपने आप को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर सकते हैं। तो मेरे पास एक ऐसी मोटरसाइकिल थी जिसके साथ मैंने ये सब कुछ एक्सप्लोर किया, शहर के गड्ढों को देखा और जब मैं थोड़ा सा ऑफ रोड से गुजरा जहाँ पर अभी नई नई सड़क बन रही है, तो मुझे लगा कि सस्पेंशन तो सच में यहाँ भी सपोर्ट कर रहा है। तो ये चीज़ें मिलाकर ओवरऑल इस मोटरसाइकिल को काफ़ी अच्छा बनाती हैं। नमस्कार, मैं amit dwivedi आप सभी का स्वागत करता हूं अपने इस चैनल power on wheel पर। और आज मेरे साथ एक ऐसी मोटरसाइकिल है जिसे आप चेहरे से मुझे पक्का पता है आप सब जानते हैं, हीरो स्प्लेंडर के बारे में आप सब ने सुना है, लेकिन ये सिर्फ हीरो स्प्लेंडर नहीं है, ये है सुपर स्प्लेंडर एक्सटेक, यानी कि अब इसमें आपको बहुत सारे हाईटेक फीचर्स मिलते हैं। लेकिन इसके अलावा एक बेसिक वेरिएंट भी इसका मिलता है जो कि नॉर्मल आता है, जिसमें आपको डिस्क नहीं मिलता है, ड्रम मिलता है। कीमत शुरू होती है लगभग तिरासी हज़ार रुपये से, और इस मोटरसाइकिल की कीमत अगर आप हाईटेक फीचर्स चाहते हैं तो आपको लगभग साढ़े सतासी हज़ार रुपये चुकाने पड़ेंगे। तो भैया अच्छे से आपका मैं परिचय करवाने वाला हूँ इस हीरो से, तो अगर आप तैयार हैं तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को और आपको दिखाते हैं और बताते हैं सब कुछ इसके बारे में। भैया हीरो है तो हीरो का डिज़ाइन एकदम अलग होता है, और यहाँ पर आपको क्या मिलने वाला है जो सबसे पहले बदलाव करने की बात करेंगे जो यहाँ पर हीरो ने दिया है,
तो यहाँ पर आपको हाई इंटेंसिटी पोजीशन लैंप मिल जाता है।
और क्रोम की पट्टी अच्छी लगेगी, और ये हीरो का जो लोगो इस तरह से दिया गया है वाइजर के साथ में, ये काफ़ी अच्छा लगेगा। ये पूरा का पूरा जो अंदाज़ है ये काफ़ी अच्छा लगता है, मुझे शुरू से पसंद रहा है इस मोटरसाइकिल में। हालांकि ये नहीं बोल सकते हैं कि एकदम अलग हो गया है। यहाँ पे क्या मिलता है, हेलोजन बल्ब के साथ में टर्न इंडिकेटर मिल जाते हैं, टेलीस्कोपिक सस्पेंशन मिल जाता है, डिस्क मिल जाता है और साथ में अस्सी सौ अठारह का टायर प्रोफाइल मिल जाता है। और मुझे लगता है ये सब कुछ जस्टिफाई होता है इस सुपर स्प्लेंडर एक्सटेक के साथ में। तो भैया अब आपको दिखाते हैं इसका साइड प्रोफाइल जो कि मुझे काफ़ी बुलंद लग रहा है। आपको कैसा लग रहा है आपको कमेंट में बताना है, लेकिन मुझे जैसा लग रहा है बताता हूँ। तो यहाँ पर आपको हीरो की बैजिंग यहाँ पे मिल जाएगी, एक बड़ी सीट मिलती है। मुझे लगता है 125 सीसी सेगमेंट की ये सबसे कंफर्टेबल मोटरसाइकिल है, क्योंकि जिस तरीके से इसका पोजीशन है, हालांकि राइड में जिक्र करेंगे कितनी कंफर्टेबल है चलाने में, लेकिन यहाँ पर जो दिख रहा है वो आपको दिखा रहा हूँ। इसके अलावा एग्जॉस्ट पे आपको ये क्रोम का अच्छा इस्तेमाल मिलने वाला है जो कि काफ़ी बुलंदी के साथ यहाँ पर दिया गया है। पिलियन के लिए यहाँ पर आपको फुट पैग इस तरह से मिल जाता है और यहाँ पर आपको ड्यूअल स्प्रिंग सस्पेंशन मिलते हैं। कैसा परफॉर्म करते हैं इसका जिक्र भी राइड में करेंगे। यहाँ पर आपको किक मिल जाती है, आई थ्री एस मिल जाएगा क्योंकि आई थ्री एस टेक्नोलॉजी के साथ में आती है। एफ आई इंजन भी यहाँ पर लिखा हुआ मिल जाएगा। और जो ये इंजन लगाया गया है यहाँ पर one twenty four point seven C C का है और ये देता है टेन पॉइंट सेवन पी एस की शक्ति और इसे निकलता है टेन पॉइंट सिक्स एन एम का टॉर्क और 68 किलोमीटर प्रति लीटर का माइलेज देता है। इथेनॉल ई ट्वेंटी फ्यूल से चलने वाली मोटरसाइकिल है और बी एस सिक्स टू आप इसे बोल सकते हैं, इस पर आधारित ये मोटरसाइकिल है। हालांकि जब चलाएंगे तो वहाँ पर किस तरीके से इसका परफॉर्मेंस है उसका जिक्र करेंगे, लेकिन जिस तरीके से वहाँ तक, वहाँ से लेकर यहाँ तक की डिज़ाइन है, मुझे लगता है काफ़ी हद तक जस्टिफाइड है। अब आपको दिखाते हैं इसका रियर। तो इस मोटरसाइकिल पर बैठकर दिखाने से पहले आपको दिखाता हूँ रियर में क्या-क्या चीज़ें मिल जाती हैं। तो आपको कुछ इस तरीके का टेल लैंप मिल जाता है और इसे आप पूरी अच्छे तरीके से परिचित हैं। ग्रैब रेल कुछ इस तरीके से मिल जाता है और यहाँ पर हेलोजन बल्ब के साथ में कुछ ये अंदाज रहता है टर्न इंडिकेटर का। रियर टायर प्रोफाइल की बात करें तो नब्बे नब्बे अठारह का टायर प्रोफाइल मिलता है। ग्रिप कैसा रहता है जब चलाएंगे तो वहाँ पर जिक्र किया जाएगा। अच्छी बात यहाँ पर यह है कि जो महिलाएं बैठेंगी इस पर कंफर्टेबल रहेंगी, क्योंकि यहाँ पर सारी गार्ड दिया गया है, उनके बैठने की मतलब पैर रखने की पूरी व्यवस्था जमाई गई है। तो ये चीज़ मुझे काफ़ी अच्छी लगी इस मोटरसाइकिल में। अब मैं आपको इसका आवाज़ भी सुनाऊंगा, इस पर बैठूंगा और फीचर क्या-क्या मिलते हैं वो भी दिखाऊंगा, क्योंकि ये भैया हाईटेक मोटरसाइकिल है जहां पर आपको बहुत सारे हाईटेक फीचर्स मिलते हैं। मोटरसाइकिल बहुत अच्छी बनाई है, लेकिन अगर उसमें बैठने में मज़ा ना आए तो बेकार हो जाता है सब कुछ। तो कितने कंफर्टेबल है मिस्टर amit dwivedi, वो आपको दिखाने वाले हैं। तो इस सीट पर मैं काफ़ी कंफर्टेबल हूँ और मुझे लगता है जो इसकी सीट हाइट है काफ़ी परफेक्ट है मेरे जैसे राइडर के लिहाज से भी। और सिटी कम्यूटर में जब इसे चला रहा हूँ तो कैसा होगा इसका परफॉर्मेंस, उसका जिक्र किया जाएगा बाद में। पिलियन बैठ के कितना कंफर्टेबल रहेगा इसका तो जिक्र अभी नहीं कर पाऊंगा, लेकिन कभी मौका मिलेगा तो ज़रूर आपको जिक्र करके बताऊंगा। लेकिन मैं यहाँ पर बैठकर काफ़ी कंफर्टेबल हूँ, मेरा राइट पोजीशन काफ़ी अच्छा आ रहा है। जब मैं चला रहा हूँ तो एक पैर कुछ इस तरीके से होगा और बाकी आप जब राइड कर रहा हूँ तो वहाँ देखिएगा। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसमें क्या-क्या फीचर्स मिल जाते हैं, क्योंकि ये नए ज़माने की मोटरसाइकिल है जिसमें कई सारे फीचर्स ऐसे दिए गए हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आने वाले हैं, क्योंकि इस कीमत पर आपको किसी और मोटरसाइकिल में इतने फीचर्स नहीं मिलने वाले। तो आइए अब आपको दिखाते हैं इसमें क्या-क्या चीज़ें नई मिलती हैं फीचर्स के नाम पर। तो जब भैया आप इस बाइक को यहाँ से ऑन करेंगे तो देखिए यहाँ पर नया फुली, फुली बोलते हैं, फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिल गया है, जो कि काफ़ी अच्छे फीचर्स के साथ आता है। फिर से देखिए आप ये जब ऑन करेंगे तो इसमें आपको ब्लूटूथ कनेक्टिविटी और एसएमएस कॉल अलर्ट के फीचर मिल जाते हैं। जब आप ऑन करते हैं बाइक दिख जाएगा, बाकी आप मोबाइल से जब आप इसे कनेक्ट करेंगे तो ये सब कुछ दिखा देगा और बहुत अच्छे से, मतलब माई हीरो ये लिखा हुआ आ जाता है और इस तरीके से जितने भी बाइक चला रहे हो यहाँ पर दिखता रहेगा। और अगर ढूंढ रहे हो कि मोबाइल कहाँ से चार्ज करें तो यहाँ पर ये रहा यूएसबी चार्जिंग पोर्ट इस जगह पर दिया गया है, ध्यान से देखिए ये अच्छी जगह है, मुझे लगता है प्लेसमेंट काफ़ी अच्छा इसका रखा गया है। तो ये चीज़ मुझे लग, अच्छी लगी। और बाकी तो फीचर्स आपने ऑलरेडी देख रखे हैं इनके, आई थ्री एस को आपको स्विच कर सकते हैं अपने हिसाब से अगर चाहिए तो यहाँ से कर लीजिए और सारी चीज़ें यहाँ पर आपको मिल जाती है। तो अब बारी है आवाज़ सुनने की और फिर बारी है इसे चलाने की और बताने की चलाने में मोटरसाइकिल कैसी है। तो भैया आवाज़ सुन लीजिए और आइडल कंडीशन में कुछ इस तरीके से आवाज़ रहेगी, मतलब बहुत ज़्यादा शांत हो गई है बाइक, पता ही नहीं चल रहा है। क्या करते हैं, एक्सप्लोर करते हैं।
आवाज़ से पता लग रहा है कि इसका आगाज़ क्या होगा, तो परफॉर्मेंस में जिक्र किया जाएगा कि ये चलाने में कैसी है मोटरसाइकिल। तो चलिए सीधे लेके चलते हैं इसे चलाने। तो जब आप इसे चलाने लेकर निकलेंगे तो आपको शुरुआती पिकअप बहुत अच्छा मिलने वाला है। ये चीज़ मुझे इस मोटरसाइकिल की बहुत अच्छी इसलिए लगती है क्योंकि जिस तरीके से शांति के साथ में एक उग्रता ये दिखाती है, जो आपको स्पीड चाहिए होगी उस तरफ बढ़ती है, वो बहुत अच्छा लगता है। और हर गियर में ये संभावना नज़र आती है कि भैया ये आपको ट्रैफिक में नहीं फंसने देगी। कि तो जो ट्रैफिक वाला होता है, सिटी ट्रैफिक वाला कॉन्फिडेंस या लो स्पीड वाला ओवरटेकिंग का कॉन्फिडेंस, वो इस मोटरसाइकिल में भरा हुआ है। और जिसे एक ऐसी मोटरसाइकिल चाहिए जिसमें ज़्यादा पावर हो थोड़ा, क्योंकि जिसने स्प्लेंडर चलाई हुई है, क्योंकि स्प्लेंडर की दुनिया हमेशा से अलग रही है, वो इस मोटरसाइकिल के साथ में अपने आप को एक अपग्रेड फील करेगा। क्योंकि आजकल लोग डेली कम्यूटिंग, मतलब शहर से शहर जब फील्ड का जॉब होता है तो बहुत कुछ तलाश रहे होते हैं, उन्हें एक ऐसी मोटरसाइकिल चाहिए होती है जो बढ़िया माइलेज दे दे। तो ये माइलेज जो देती है आपको लगभग अड़सठ से सत्तर के बीच में दे सकती है। वैसे और ज़्यादा आप माइलेज हासिल कर सकते हैं, डिपेंड करता है आप मोटरसाइकिल को कैसे चलाते हैं। भैया मैं बहुत ज़्यादा धैर्य वाला राइडर हूँ, तो जब मैं मोटरसाइकिल को चलाता हूँ तो बहुत सारी चीज़ें मेरे माइंड में चल रही होती है। जिस तरीके की मोटरसाइकिल होती है उसी तरीके से मैं राइड करता हूँ। तो इसके साथ जब मैंने शुरुआत की तो सिटी राइडिंग में पाया कि भैया जब आप ट्रैफिक को चीर रहे होते हैं, सामने आपके कोई ट्रक जा रहा है या कोई बाइक आ गई है, रास्ता नहीं मिल रहा है, ये रास्ता खुद बना लेती है। ये चीज़ मुझे इस मोटरसाइकिल की बहुत अच्छी लगी। सस्पेंशन सेटअप बहुत अच्छा है क्योंकि इस बाइक के लिहाज से जिस बजट में इसे पेश किया गया है तो इसका सस्पेंशन ट्रैवल काफ़ी अच्छा है और इसको सपोर्ट करता है अपने राइडर को, ये कभी भी निराश नहीं करता है। पिलियन बैठेगा कितना कंफर्टेबल रहेगा वो टेस्ट मैंने नहीं किया है, लेकिन पॉजिटिव साइड बता सकता हूँ कि पिलियन के साथ में ये चलने वाली मोटरसाइकिल है, क्योंकि इसके पहले भी मैंने काफ़ी कुछ यूज़ किया था, तो मैं उस आधार पर बता सकता हूँ कि ये मोटरसाइकिल वहाँ पर आपको बहुत मज़ेदार लगेगी। और जो दिखता है, क्योंकि जो इसका डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर दिया गया है ये बहुत अच्छे से आंखों में बसा रहता है। और जब आप एक हाई स्पीड की तरफ बढ़ते हैं तो मुझे सत्तासी अट्ठासी तक तो मैंने टच किया, लेकिन मेरे इस वेट के साथ में मुझे लगता है कि हाँ सत्तर से अस्सी के बीच में अगर इस मोटरसाइकिल को चलाएंगे आप तो बढ़िया माइलेज मिलेगा और आप अपने आप को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट फील कर सकते हैं। तो मेरे पास एक ऐसी मोटरसाइकिल थी जिसके साथ मैंने ये सब कुछ एक्सप्लोर किया, शहर के गड्ढों को देखा, और जब मैं थोड़ा सा ऑफ रोड से गुजरा जहां पर अभी नई नई सड़क बन रही है, तो मुझे लगा कि सस्पेंशन तो सच में यहाँ भी सपोर्ट कर रहा है। तो ये चीज़ें मिलाकर ओवरऑल इस मोटरसाइकिल को काफ़ी अच्छा बनाती हैं और एक प्रैक्टिकल मोटरसाइकिल के तौर पर जहां पर आप अपने ज़िंदगी का सपना सजोए हुए हैं कि भैया अब आप अपनी नौकरी की शुरुआत कर रहे हैं, कुछ पैसा अर्जित करना है, तो वहां पर ये आपको ना कभी भी डिसअपॉइंट नहीं करती है। तो ये हीरो है और आपको हीरो बनाती है, क्यों बनाती है ये आपको समझ में आ गया होगा। तो ब्रेकिंग बाइट्स भी मुझे अच्छा मिला क्योंकि 240 एम एम का जो इसका डिस्क है ये बहुत ही परफेक्ट लगता है। जब आपके साथ राइड कर रहे होगे और सडन जहां पर ब्रेकिंग करनी होगी तो वहां पर ये कॉन्फिडेंस आपको 100% समझ में आने वाला है। तो भैया मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, जो मैं बताना चाहता था वो आप समझ गए होंगे। अब ये सुपर स्प्लेंडर XTEC काफ़ी हाईटेक हो चुकी है और इस हाईटेक फीचर्स की वजह से आपको भी पसंद आ सकती है। तो मेरा वीडियो कैसा लगा अब आपको कमेंट करके बताना है। इंतजार कर रहा हूं आप सभी का कमेंट बॉक्स में।